खेसारी लाल यादो पिछले दिन हिंदुस्तानी भाव की पाटी में पहुचें और हिंदुस्तानी भाव की पाटी में जब वो पहुचें तो वहां उन्हें दो गोल्ड मैन मिल गए जी हाँ उन दो गोल्ड मैनों को देखकर खेसारी ये सोचने लगे कि लोग उन्हें जूटे ही ये कहते हैं कि खेसारी के पास जादा सोना है खेसारी के पास तो इनके काबले कुछ भी सोना नहीं है जितना सोना ये दोनों गोल्ड मैनों ने पहना था साथ ही वही खेसारी लाल यादो भी इन से मिले और खेसारी लाल यादो जैसे ही इन से मिले इनके गोल्ड को देख कर चका चौन्द हो गए वो ये सोचने लगे जूटे ही भूजपुरी इंडस्ट्री में उन्हें गोल्ड मैन कहा जाता है अगर भोजपुरी इंडस्ट्री में ऐसे गोल्ड में जिनसे वो मिले हैं वो आजाएं तो उन्हें क्या कहा जाएगा खैर खेसारी लाल यादो यहां अपने आग गोल्ड वेयर करके बिल्कुल नहीं गये थे वो सिंपल सी एक गोल्ड की चैन पैन के गये हुए थे और उन्हें ने जो कपड़े पेरे थे वो बहुत ही सिंपल साधे थे क्यूंकि खेसारी लाल यादो सीध है अपनी एक गाने के शूट से डिरेक्ट हिंदुस्तानी भाव की पाटी में गये हुए थे वैसे यहां के हंदुस्तानी भाव ने बिग बास टाइम के जितने भी कंटेस्टन्ट थे उन्हें से सिफ़ सेफाली जरी वाला और खेसारी लाल यादो और यहां खेसारी लाल यादो को उन्होंने बहुत प्रेस किया साथ ही ये बताया कि खेसारी ने किस तरह से उनका साथ दिया है और खेसारी को बहुत ही नेक दिल इनसान बताया तो वहीं खेसारी लाल यादों ने भी हिंदुस्तानी भाव की जम कर तारिव की और कहा कि हिंदुस्तानी भाव जैसे बाहर दिखते हैं वैसे बिलकुल भी नह प्राइब कर दो